तो एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत लक्ष्य The Goal Academy पे, जहां पे हम लोग बात कर रहे हैं UPTGT chemistry के बारे में। Solid state हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया था, आज उसी पे बेस्ड कुछ न्यूमेरिकल्स हम लोग करेंगे और सीखेंगे कैसे हम लोग न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करते हैं केमिस्ट्री के Solid State चैप्टर से रिलेटेड। देखिए यहाँ पे सबसे पहले क्वेश्चन हमारा एक जनरेट होता है जिसको हम लोग कहते हैं, पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है क्रिस्टल फार्मूला कैलकुलेट करने के लिए किसी भी क्रिस्टल का फार्मूला कैसे हम फॉर्म करते हैं। हमें कुछ डेटा दिया जाता है, उस डेटे के बेस पे हमसे क्वेश्चन में क्रिस्टल फार्मूला पूछ लिया जाता है, या कभी-कभी ये आता है एम्पायरिकल फार्मूले के नाम से कि क्रिस्टल का एम्पायरिकल फार्मूला क्या होगा। ऐसा अब एम्पायरिकल फार्मूला कैलकुलेट करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, तो हम लोग इलेवेंथ में जानते हैं कि किसी भी कंपाउंड का एम्पायरिकल फार्मूला फाइंड करने के लिए हमें कंपाउंड्स के कह सकते हो जो एलिमेंट्स हैं उनके क्या निकालना पड़ता था, रेशियो, सिंपलेस्ट रेशियो। तो यहाँ पे भी हम जान लेते हैं, समझ लेते हैं कैसे करना है। तो मान लेते हैं हमारे पास जो क्रिस्टल है वो दो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल ए और बी से मिलकर के बना है, ठीक है ना। क्रिस्टल का जो फॉर्मेशन हुआ है वो दो पार्टिकल्स है, ए और बी से मिलकर के बना है। तो हमें क्या करना है, जब इसका एम्पायरिकल फार्मूला कैलकुलेट करना है तो इसके लिए हमें पता करना पड़ेगा इन लोग ए और बी जो एटम्स हैं इनका हमें सिंपलेस्ट रेशियो फाइंड करना पड़ेगा। और जब सिंपलेस्ट रेशियो हमको मिल जाएगा ए और बी का, तो हम क्या करेंगे, उसका एम्पायरिकल फार्मूला बना देंगे। जैसे मान लो ए का कंट्रीब्यूशन वन है और बी का कंट्रीब्यूशन टू है, तो ए और बी का रेशियो क्या आएगा, वन इस टू टू का आएगा। It means जो रेशियो बनेगा, जो कंपाउंड बनेगा, उसका क्रिस्टल का फार्मूला होगा ए बी टू टाइप का, ठीक है। अब देखो जो एम्पायरिकल फार्मूले पे क्वेश्चन बनते हैं वो तो एक सिंपल क्वेश्चन बनता है जिसमें जो एटम्स हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन होती है, या कह सकते हो सिंपलेस्ट सिंपल क्रिस्टल के लिए हमारे पास एक क्वेश्चन पूछा जाता है एम्पायरिकल फार्मूला से रिलेटेड, और दूसरा क्वेश्चन आता है वायर्स से। अब यहाँ पे हम नेक्स्ट सेशन पे डिस्कस करेंगे वायर्स के बारे में, और वायर्स के बेस पे जो एम्पायरिकल फार्मूला की प्रॉब्लम्स आती हैं उनको हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं इसके बारे में डिस्कस करेंगे। वायर्स को भी हम लोग दो पार्ट्स में क्लासिफाइड करके डिस्कस करेंगे। एक हम लोग डिस्कस करेंगे टेट्राहेड्रल वायर्ड और दूसरा पढ़ेंगे ऑक्टाहेड्रल वायर्स, ठीक है ना। तो इसको हम लोग नेक्स्ट सेशन पे इस पे बेस्ड क्वेश्चन करेंगे। आज के सेशन पे हम सिर्फ सिंपलेस्ट जो क्रिस्टल बनते हैं, सिंपल क्रिस्टल हैं, उनको गिवन इंफॉर्मेशन के बेस पे उनका एम्पायरिकल फार्मूला कैसे कैलकुलेट किया जाता है उस पर हम डिस्कस करते हैं। नोट करिए इस पॉइंट को। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन में क्या कहा गया, A crystal crystallized two atom A and B. If atom A placed at the every corner of the unit cell and B placed at every face center, what will be the empirical formula of the क्रिस्टल। इस क्रिस्टल में हमें बताया गया एटम ए और बी कहाँ पे है, यूनिट सेल के कॉर्नर्स और फेस पे है। हमसे पूछा गया इसका एम्पायरिकल फार्मूला क्या हो सकता है। तो अभी हमने आपको क्या बोला कि एम्पायरिकल फार्मूला कैलकुलेट करने के लिए हमें जरा सी बात ध्यान रखनी होती है कि एटम ए और बी का हम क्या निकालें, कंट्रीब्यूशन निकालें। और प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने यूनिट सेल के बारे में, क्यूबिक यूनिट सेल के बेसिक टर्म के बारे में डिस्कस किया था कि अगर कोई एटम हमारा कॉर्नर पे प्लेस्ड है तो उसका कंट्रीब्यूशन यूनिट सेल फॉर्मेशन में वन बाई एट का होता है। If the atom place at the face centre of the cubic unit cell तो हमें पता है उसका कंट्रीब्यूशन वन बाई टू का होता है। अगर एटम हमारा सेंटर पे प्लेस्ड है तो कंट्रीब्यूशन हंड्रेड परसेंट का होता है, it means one होता है। अगर एटम कहीं पे एज लेंथ पे प्लेस्ड है, कह सकते हैं भुजा पे है, तो उसका कंट्रीब्यूशन वन बाई फोर का होता है। उसी सारे छोटे छोटे टर्म्स को यूज करके आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे सॉल्व कर पा सकते हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम लोग एक पॉइंट लिखेंगे क्रिस्टल, और उसमें कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स को रिप्रेजेंट करेंगे ए और बी। अब देख लेंगे इसकी पोजीशन क्या है। तो एटम ए प्लेस्ड है कहाँ पे, कॉर्नर्स पे, एवरी कॉर्नर्स पे प्लेस्ड है। It means जो टोटल कॉर्नर्स होते हैं क्यूब में वो कितने होते हैं भाई, एट। इसका मतलब एटम ए के नंबर्स कितने हैं, एट है। और बी के अगर एटम्स को हम चेक करें तो बी के एटम कहाँ है भाई, फेस सेंटर पे है। अगर ये फेस सेंटर पे है तो हमें पता है इसका टोटल फेसेस कितने होते हैं भाई क्यूब में, सिक्स। It means B के नंबर ऑफ एटम्स कितने हैं, सिक्स। अगर कोई एटम, अब हमें पता है ए कहाँ पे प्लेस्ड है, कॉर्नर पे। It means अगर हम contribution of A atom calculate करें इन द क्रिस्टल तो हमें पता चलेगा टोटल एटम तो है एट और एक का contribution one by eight. It means number of atoms of A कितना हो जाएगा, वन। और बी को कैलकुलेट करें तो six into one by two, क्योंकि एटम कहाँ पे है, फेस सेंटर पे, और फेस सेंटर का कंट्रीब्यूशन वन बाई टू का होता है। It means six into one by two, it बोले तो थ्री आ जाएगा। और हमें पता है कि एम्पायरिकल फार्मूला फाइंड करने के लिए ए और बी का सिंपलेस्ट रेशियो फाइंड करते हैं, तो रेशियो हमको मिल चुका है। यहाँ पे रेशियो है one is to three. It means जो एम्पायरिकल फार्मूला बनेगा वो बनेगा ए बी थ्री टाइप का बनेगा, ठीक है ना। तो इस क्रिस्टल का जो एम्पायरिकल फार्मूला होगा भाई वो क्या होगा, ए बी थ्री होगा। आइए एक नए क्वेश्चन को देखते हैं, इसी पे सॉल्व कर। तो आइए भाई देखते हैं इस क्वेश्चन को, ठीक है ना। कह रहा है in a cubic structure atom A present each corner of the atom each पर, फिर से देख लीजिए, in a cubic structure atom A present each corner and B present each the face centre. फिर बोला गया one atom remove from the face centre then the empirical formula of the compound. ये हमको पता करना है। आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को करने के लिए एम्पायरिकल फार्मूला पूछा गया। It means हमको क्या करना पड़ेगा, सिंपलेस्ट ए और बी का क्या फाइंड करना है, रेशियो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले क्रिस्टल में हम देखते हैं कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल ए और क्या है, बी। ए की लोकेशन क्या है, ए जो प्रेजेंट है एट एवरी कॉर्नर, और बी कहाँ पे है भाई, फेस सेंटर पे।
अगर फेस सेंटर पे है तो हमें पता है कॉर्नर्स के नंबर ऑफ एटम्स कितने होते हैं, एट, क्योंकि क्यूब में टोटल नंबर ऑफ कॉर्नर्स कितने, एट, इसका मतलब ए की संख्या कितनी है, एट, और बी के भी नंबर्स कितने हो जाएंगे भाई, सिक्स। अब हमें पता करना होता है सिंपलेस्ट रेशियो। सिंपलेस्ट रेशियो के फाइंड करने के लिए हम पर यूनिट सेल में कंट्रीब्यूशन फाइंड करते हैं। अब पर यूनिट सेल में क्रिस्टल ए के एटम ए का कंट्रीब्यूशन कैलकुलेट करेंगे तो हमें पता है एटम्स पे प्रेजेंट एटम का कंट्रीब्यूशन कितना होता है वन बाई एट, और टोटल एटम कितने हैं एट, तो इसका कंट्रीब्यूशन वन एटम का, और इसका कंट्रीब्यूशन, अच्छा देखना यहाँ पे क्वेश्चन में कहा गया one atom remove from the face centre, तो टोटल सिक्स था, था सिक्स में से एक आपने रिमूव किया, टोटल कितना बचा फाइव। तो फाइव का कंट्रीब्यूशन अगर हम कैलकुलेट करेंगे, फेस सेंटर होने की वजह से contribution one by two, it means जो रेशियो बनेगा एटम्स का कंट्रीब्यूशन फाइव बाई टू एटम का क्या होगा भाई, कंट्रीब्यूशन होगा। अब एम्पायरिकल फार्मूला फाइंड करने के लिए हम क्या निकालेंगे, ए और बी का सिंपलेस्ट रेशियो। तो ए का रेशियो, ए का तो आ रहा है वन और बी का आएगा फाइव बाई टू। सिंप्लीफाई करेंगे तो हम लिख सकते हैं टू इस टू फाइव, इसका क्या हो जाएगा simplest ratio. It means the formula of the crystal will be A two B five. तो इस तरीके से जो छोटे मोटे क्वेश्चन यहाँ से फ्रेम हो सकते हैं उनको हम इस तरीके से डील कर सकते हैं। नेक्स्ट सेशन पे हम लोग वाइड्स से रिलेटेड इस टाइप के एम्पायरिकल फार्मूला के क्वेश्चन करेंगे। चलिए थैंक यू। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत लक्ष्य The Goal Academy पे। देखिए, हम लोगों के पास जो प्रीवियस बैच हम लोगों ने लॉन्च किया था टीजीटी पीजीटी साइंस का, वो लगभग समाप्ति की ओर हो चुका है। काफ़ी सारे फ़ोन कॉल्स और साथ साथ व्हाट्सएप मैसेज से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स परेशान हैं और लगातार पूछ रहे थे कि सर न्यू बैच कब से स्टार्ट होना, होने वाला है। तो हम लोग से, हम लोगों ने आपस में डिस्कशन करके एक डेट डिसाइड की है, चौबीस तारीख, ठीक है ना। तो चौबीस तारीख को टीजीटी पीजीटी का एक नया बैच स्टार्ट होने वाला है साइंस में। जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो इस कॉन्टैक्ट नंबर पे फ़ोन कर सक, कॉल कर सकते हैं। साथ ही साथ इस पे व्हाट्सएप मैसेज के थ्रू आप जानकारियां प्राप्त भी कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।